स्वागत है दोस्तों आप सबका Shahid Azmi Live पर। मनु भाकर ने कमाल कर दिया, इतिहास गढ़ दिया। मनु भाकर ने आज यानी रविवार को पेरिस 2024 ओलंपिक में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कांस्य पदक जीत लिया। वो ओलंपिक में शूटिंग में पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। आपको बता दें, जब मनु भाकर दिल्ली में थी यानी ओलंपिक में जाने से पहले उन्होंने बहुत सी सारी बातें अपनी शेयर की थी। क्या बातचीत की थी, क्या संभावना जताई थी, आगे जरूर आपको दिखाएंगे, बताएंगे और मनु भाकर क्या कहती है वो भी आपको सुनवाएंगे, दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले बता दें, 22 साल की मनु भाकर ने 8 महिलाओं के फाइनल में 221.7 का स्कोर बनाकर तीसरा स्थान हासिल किया। रिपब्लिक ऑफ कोरिया की ओह ये जिन ने 243.2 के नए ओलंपिक रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक जीता और उसके बाद उनकी हमवतन येजी किम ने स्वर्ण पदक राउंड में प्रवेश किया और 241.3 के अंतिम स्कोर के साथ रजत पदक हासिल किया। लेकिन भाकर ने जिस तरह का प्रदर्शन किया, एक वक्त पर 0.1% से पिछड़कर वो कांस्य पदक हासिल कर सकी। आइए सुनवाते हैं, दिखाते हैं मनु भाकर ने जब ओलंपिक में जाने से पहले माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ क्या कुछ अपनी बातें शेयर की थी वो आपको सुनवाते हैं।
मेरा नाम मनु भाकर है। मैं शूटिंग में ही अभी दूसरा ओलंपिक मेरी इंडिया को रिप्रेजेंट करूँगी। 2018 में जो फर्स्ट एडिशन था खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का, उसमें मैंने नेशनल रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीता था और वहीं से उसके बाद मैं टॉप्स के कोर ग्रुप में आ गई थी और तब से बस यही था कि इंडिया की जर्सी चाहिए और इंडिया के लिए खेलना है। और खेलो इंडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जो बहुत सारे लोगों को उसने एक मार्गदर्शन दिया है और I think वहाँ से काफ़ी सारे एथलीट्स ऐसे हैं जो आज मैं अपनी टीम में देखती हूँ, मेरे साथ भी खेलते हैं और मेरे से जूनियर भी हैं जो खेलो इंडिया से आए हैं। और उसकी एक बड़ी स्टेप होती है टॉप्स, जो आ, मुझे 2018 से ही उसका सपोर्ट मिला है और मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि इनकी सपोर्ट की वजह से जो एक खिलाड़ी की छोटी-छोटी समस्याएं होती हैं आ, वो उनका हल निकाल देते हैं। तो I think बहुत मेजर रोल प्ले किया है मेरे लिए तो खेलो इंडिया ने और टॉप्स ने। सो, जी सर, जो आज मैं यहाँ हूँ मैं उसके काफ़ी हद तक उसका सहारा रहा है।